गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, हम हैं रविंद्र एक बार फिर और आप हैं home garden YouTube पर। दोस्तों, सबसे पहले सुबह की नमस्कार और सभी व्यूअर का बहुत बहुत धन्यवाद चैनल को देखने के लिए। अगर जो मेरे दोस्त हैं उन्होंने अभी तक मेरा चैनल Subscribe नहीं किया है तो फ्रेंड्स प्लीज़ उसे कर लीजिए, क्योंकि हम गार्डनिंग संबंधी बहुत सी जानकारियां आपके लिए समय समय पर लाते रहते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए जो लेकर आया हूं वो air layering से संबंधित एक वीडियो है lemon की। बहुत ज़्यादा क्वेरी है, क्या हम lemon को air layering से उगा सकते हैं, क्या सीड से उगे हुए lemon से फल आ सकता है, और भी बहुत सारी। तो चलिए आज वो वही प्रश्नों का जवाब खोजने की हम कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले आ, आज की वीडियो का विचार। तो आज का विचार है दोस्तों, जिनके हृदय हरि नाम बसे, तिन और का नाम लिया न लिया। जिन मात पिता की सेवा करी, तिन तीरथ व्रत किया न किया रे, जिनके हृदय हरि नाम बसे। तो दोस्तों, माता पिता की सेवा करने से ना चूकें। दुनिया में भगवान का दूसरा रूप माता पिता होते हैं और बड़े किस्मत वालों को उनकी सेवा करने का मौका मिलता है। तो चलिए आज हम बात करेंगे lemon सीड और lemon की air layering के ऊपर। तो ये आप प्लांट्स देख पा रहे हैं, छोटे छोटे lemon के हैं, नींबू के। और मैं आपको बताऊं कि ग्राफ्टेड नींबू और जो lemon नींबू होता है, ग्राफ्टेड नींबू बहुत कम यूज होता है, ज़्यादातर सीड से ही lemon उगाए जाते हैं, ग्रो किए जाते हैं। और जो सीड से lemon ग्रो होते हैं जनरली चार से पाँच साल बाद ही वो फल दे पाते हैं, पहली बात। दूसरी बात, जितने भी हाँ जो नींबू हैं बीज से उगाए जाते हैं, जनरली निन्यानवे प्रतिशत वो फल देते हैं। एक या दो पौधा या एक या दो परसेंट पौधे ऐसे होते हैं जिन पर फल नहीं आते। तो आप अगर अपने घर के लिए उगा रहे हैं तो फिर जनरली कागजी यानी कि बारहमासी नींबू उगाएं जो मेरे यहाँ लगे हुए हैं। और अगर आप पॉट में lemon उगाना चाह रहे हैं तो फिर आप बिना सीड वाला lemon उगा सकते हैं या ग्राफ्ट सीड वाला lemon यूज कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये बहुत सारे नींबू हमारे यहाँ आ रहे हैं अभी, ये छोटे छोटे जो आप देखिए कितने सारे lemon यहाँ दिख रहे हैं आपको। और ये फ्लावरिंग भी हो रही है, ये देखिए।
आ, अब बात आती है दोस्तों, क्या air layering से हम lemon को उगा सकते हैं? तो दोस्तों बिल्कुल, आ, आज इसीलिए हम एक air layering खोलकर देखते हैं। वैसे ये तरीका बहुत आसान है और बड़ी आसानी से हो जाता है, लेकिन हमने जो air layering की हुई है ये देखिए, और ये भी जिस ब्रांच पे हमने air layering की है उस पर आप ये फ्लावर देख सकते हैं। तो हम इसे अब पॉट में लगाने की कोशिश करेंगे। पहले हम देखते हैं, इसे लगभग चालीस से ज़्यादा दिन हो चुके हैं और हम देखेंगे क्या इसमें रूट आना स्टार्ट हुई हैं या नहीं। अगर रूट आना स्टार्ट हुई होंगी तो हम इसे यहाँ से काटेंगे और अपनी एक पॉट में शिफ्ट कर देंगे, या ज़मीन पर भी हम इसे शिफ्ट कर सकते हैं। तो चलिए पहले हम इसे खोल के देखते हैं। मैं खुद ही वीडियो बना रहा हूँ तो फिर थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है मेरे को। ये देखिए, मैंने नॉर्मल मिट्टी भरी हुई थी और ये मिट्टी यहाँ टूट भी गई है दोस्तों खोलते समय। और ये देखिए, वाह, आप देख पा रहे हैं ये बहुत बढ़िया तरीके से ये जड़ निकलना शुरू हुई है दोस्तों, और बहुत ही अच्छी सक्सेसफुल air layering इसे कह सकते हैं आप। और ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं इसे। मैं और इसे आपको हल्का सा और साफ करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये मिट्टी आप देख पा रहे हो। तो जनरली अब हम कह सकते हैं कि ये लेयरिंग सफल रही, बिल्कुल बहुत ज़्यादा सक्सेस रही। और अब ये पॉट के लिए एक गमला तैयार हो गया और मुझे उम्मीद है कि इस पर नींबू भी लगाएंगे, लेकिन अभी भी हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ। इसे पॉट में लगाना भी थोड़ा कठिन है क्योंकि हमने इसकी मिट्टी यहाँ से साफ़ कर दी है, थोड़ी सी मिट्टी बची है। अब हम बड़े सावधानी से इसे काटेंगे क्योंकि अगर ये फिर हिल गई तो फिर ये आपके लिए समस्या खड़ी कर देगी और हो सकता है आपका प्लांट सूख जाए। तो हमारा दूसरा प्रश्न था, क्या air layering से पौधा बनाया जा सकता है? तो आप देख सकते हैं दोस्तों, प्रत्यक्ष प्रमाण है, उसके लिए किसी कहने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर हम इसे आसानी से ग्रो कर सकते हैं और मैं आपको बताऊं कि air layering से जो पौधा आप लगाएं वो या तो सबसे बढ़िया रहता है बरसात का समय, आप उसे जुलाई में air layering कीजिए और सितंबर अगस्त लास्ट तक वो तैयार हो जाएगा। उस समय मौसम बहुत ही बढ़िया होता है, नींबू के लिए सर्वोत्तम मौसम होता है सितंबर लगाने के लिए। तो फिर जनरली आप उसे लगा सकते हैं बड़ी आसानी के साथ। तो ये अपडेट भी हो गया दोस्तों, मेरे कुछ फ्रेंड की शिकायत थी कि आप अपडेट कीजिए इसे, तो आप देख सकते हैं मैं इसे और क्लियर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। अब हम इसे काटेंगे और इसे काट कर एक पॉट में शिफ्ट करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए पहले मैं सिकेटिया लाता हूँ, इसे बड़ी आसानी से काटता हूँ। उससे पहले मैं इसे दोबारा से बांध देता हूँ जिससे इसकी मिट्टी ना टूटे और जो हमारा प्लांट है वो ख़राब ना हो। मैंने इस पर जो मिट्टी यूज़ की थी दोस्तों, मैं आपको बताऊँ, आप देखिए पीली मिट्टी थी और उसमें मैंने अंदर थोड़ी सी गोबर खाद मिला ली थी। और गोबर खाद जो ली थी वो पूरी तरह कंपोस्ट थी, पूरी तरह खाद बन चुकी थी, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि ये सड़ जाए। तो अब ये क्लियर हो गया है कि हम ये लेयरिंग बड़े आसानी से कर सकते हैं। मैंने और भी ये लेयरिंग की हुई है, ये देखिए। और मैं इसे अभी और कुछ दिन रोकूंगा, दस से पंद्रह दिन, हो सकता है एक महीने रोकूं, क्योंकि फरवरी में मैं इसे शिफ्ट करूंगा, तब तक और अच्छी रूट इस पर आ जाएंगी। तो मैं इसे अब बांध देता हूं। तो अब हम इसे यहाँ से देखिए थोड़ी दूर से काटें, जिससे आपकी यह ब्रांच फटे नहीं, हिले नहीं ये इसकी लकड़ी। तो यहाँ से मैं इसे काट लेता हूँ दोस्तों। अब मेरे खुद ही वीडियो बना रहा हूँ तो मैं थोड़ी देर में आपको दिखाता हूँ इसे। ये आप देख सकते हैं मैंने इस ब्रांच को उस पेड़ से lemon अपने ट्री से अलग कर लिया है और ये जनरली अब बिल्कुल तैयार है। हम इसे ऐसे किसी पॉट में या ज़मीन पर सेट कर सकते हैं। और ये देखिए इस पर lemon भी आ रहा है। तो जो नर्सरी में आप देखते हैं कुछ ऐसे ही वो स्टाइल होती हैं, आपको बड़ी अच्छी लगती हैं। बहुत छोटे छोटे प्लांट पर फ्लावर्स आते हैं, फ्रूट्स आते हैं, तो आपको बहुत अच्छा लगता होगा। तो अब दोस्तों मैं इसे एक पॉट में शिफ्ट करने की सोच रहा हूँ। मैं अपने फादर से राय लूँगा क्या मैं इसे पॉट में लगाऊँ या फिर ग्राउंड में लगाऊँ। तो देखते हैं वो क्या कहते हैं, और अगर उनकी राय होगी तो मैं इसे एक पॉट पे लगाऊंगा। और जनरली वो मना नहीं करेंगे, उन्हें भी बड़ा अच्छा लगता है नए नए एक्सपेरिमेंट करना। वो जनरली आर्मी में थे तो वो मुझसे बड़े प्लांट लवर हैं, उन्होंने भी हज़ारों पौधे लगाए हैं और कहीं ना कहीं उन्हीं का हाथ है कि मैं गार्डनिंग में हूँ। मुझे बड़ी अच्छी लगती है रुचि, मेरे बेटे को भी बड़ी पसंद है। आपने कुछ वीडियो उसकी भी देखी होंगी। तो ये हमारा एक फैमिली हॉबीज है कह सकते हैं आप उसे। तो चलिए पहले हम इसे पॉट में ही लगाते हैं, मैं उनसे पूछता हूँ फिर भी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मेरे पास अभी कोई बड़ा पॉट अवेलेबल नहीं है, तो मैं इसी प्लास्टिक की जो बकेट है, बाल्टी है, इसमें अपने इस जो हमने air layering की है इसको ब्रांच को इसी में, अब हम इसे ब्रांच नहीं कह सक कह सकते, इसे प्लांट कहेंगे, इसी में शिफ्ट हम किए देते हैं। तो जो मैंने soil ली है वो नॉर्मल soil है, कुछ भी गोबर खाद नहीं मिलाई है, अपने गार्डन की मिट्टी ली है मैंने। और वो मैंने आपको बताया कि जब भी कोई आप प्लांट लगाएं तो उसमें खाद तुरंत ना डालें, उसे सेट होने दें दो चार दिन, और उसके बाद ही आप उसमें अपनी खाद डालें, चाहे वो गोबर खाद हो या फिर कोई वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट, कुछ भी। हम नीचे की पन्नी भी जो हम पॉलीथीन बांधे हुए थे उसे निकाल देते हैं अब, क्योंकि अब हम इसे पॉट में लगाने जा रहे हैं। ये बिल्कुल आप देख सकते हैं। और अब हम बस इसे आसानी के साथ अपने इस बाल्टी में इसे लगा देंगे। एक खड्डा कीजिए गहरा सा, क्योंकि ये ऊपर ब्रांच बड़ी है तो इस तो आ जाना चाहिए। और कोशिश करें कि आपकी जड़ मिट्टी से कवर हो जाए। और हल्की सी मिट्टी और मैं इसमें डाल दूंगा। तो आप ये देख सकते हैं मैंने जो air layering की है प्लांट पर, वो lemon का प्लांट पॉट कर दिया है। बस हल्का सा इसमें अब पानी डालना है। और आप चाहें तो एक ब्रांच, एक लकड़ी और इसके सहारे लगा दें जिससे ये हिले नहीं और ये अच्छी तरीके से इस पॉट में सेट हो जाए। और भगवान से प्रार्थना करेंगे कि हम इस पर जो अब फ्लावर आ रहे हैं वो टिक जाएं और उन पर फ्रूट भी आए तो बड़ा अच्छा लगे। तो अगर इस बार फ्रूट नहीं आएंगे, जैसे अभी ये सीज़न फ्रूट्स आने का है इस पर, लेकिन अभी ये इसमें सेट नहीं हुआ तो फिर शायद फ्रूट नहीं आएंगे, फ्लावर इसके गिर जाएंगे। लेकिन अगले सीज़न में इस पर ज़रूर फ्लावर और फ्रूट्स दोनों आएंगे। तो मैं अब इसमें थोड़ा सा पानी दिए देता हूँ दोस्तों। तो पहले मैं और मिट्टी डाल देता हूँ।
जिससे हमारा जो प्लांट है वो अच्छी तरह से खड़ा रहे और जो रूट हैं वो और बन जाएं इसमें। और अब हम इसमें बहुत हल्का पानी डालेंगे, केवल इसके पास ही, जिससे जो ज़रूरत है उतना ही पानी इसमें आए, क्योंकि अभी यहाँ सर्दी बढ़ गई है तो हम नहीं चाहते कि इसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा डाउन हो नीचे। बस इतना सा पानी काफ़ी है। और दो एक दिन बाद फिर हम इसमें हल्का सा पानी देंगे। और दोस्तों अभी अब हम इसे धूप में नहीं रखेंगे, वैसे यहाँ धूप नहीं है, तो आप कोशिश करें कि जब अगर आपके यहाँ धूप है तो इसे दो से चार दिन अड़तालीस से बहत्तर घंटे से छाया में रखने की कोशिश करें। और उसके बाद जैसे ये मिट्टी में सेट हो जाए फिर आप इसे धीमे धीमे धूप में बढ़ाना शुरू कर दीजिए। तो आज के हमारे कई सवालों के जवाब मिले। सीड से lemon ग्रो हो जाता है, air layering से ग्रो हो जाता है, दाब विधि से मैंने आपको बताया हुआ है उससे भी ग्रो हो जाता है, लेकिन air layering से जो फल हैं वो बहुत जल्दी आ जाते हैं। तो धन्यवाद इन्हीं शब्दों के साथ। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो फिर मुलाकात होगी, मैं रविंद्र फिर आऊँगा किसी नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय, आपका दिन शुभ हो। Thank you.